Hey guys, welcome और welcome back to my channel. So कैसे हो तुम लोग और कैसी चल रही है पढ़ाई? सो, ये प्रिटी प्रिटी स्काई देख लो, मैंने ये वीडियो खुद बनाई थी। सो, मैं बता देती हूँ। So this video is gonna be a normal study vlog, ठीक है। मेरा शेड्यूल बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो रहा है, बहुत ज़्यादा। मेरा टेस्ट है नाइन जुलाई को, जिसके लिए मैं बहुत ज़्यादा नर्वस हूँ, बहुत ज़्यादा। और यहाँ पे मैं अपनी टेबल साफ़ कर रही हूँ क्योंकि मुझे पढ़ने बैठना था। बस बिल्कुल भी टाइम नहीं था वीडियो एडिट एडिट करने का, क्लिप्स रिकॉर्ड करने का, बट स्टिल मैं ये डाल रही हूँ ताकि तुम लोग भी मोटिवेटेड रहो। और बहुत सारे मुझे पता है मेरे सब्सक्राइबर्स हैं जिन्होंने भी एल एन की टेस्ट सीरीज़ लेनी है, तो उनको भी जानना था कि मैं कैसे तैयारी कर रही हूँ अपने टेस्ट की। सो उसके लिए सो देखो, सबसे पहले तो ना मैंने अपना सिलेबस लिख लिया था टेस्ट का, जो भी है ये मेरा सिलेबस है, पॉज करके तुम लोग देख सकते हो। नाइन्थ को टेस्ट है, नाइन जुलाई जुलाई को, और ऑफलाइन टेस्ट है, ठीक है। मेरे घर के पास ही है सेंटर मेरा। सो उसके बाद सो, यहाँ पे ना मैं बायो कर रही हूँ, ठीक है। तो सबको मैं ऑलरेडी अपनी वीडियो में दस हज़ार बार बता चुकी हूँ कि मुझे ये जो बायो के चैप्टर्स आ रहे हैं इस वाले टेस्ट में इतने गंदे लगते हैं, इतने ज़्यादा, बट स्टिल मैं पढ़ रही हूँ, ठीक है। और मैंने ना, मैं बता देती हूँ, जो मेरा इलेवेंथ क्लास का लाइक जो टेस्ट है ना उसमें सिलेबस ऐसा है कि फिफ्टी परसेंट इलेवेंथ का, फिफ्टी परसेंट ट्वेल्थ का। तो जो इलेवेंथ का सिलेबस है वो मैंने उसके लेक्चर्स नहीं देखे, मैंने उनको वन शॉट से रिवाइज़ कर लिया, अपने शॉर्ट नोट से रिवाइज़ कर लिया और उसके क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लिए, ठीक है। बस दैट इज़ इट, मैंने इतना ही करा। और बायो में और बायो में मैं यहाँ पे मैंने क्या करा, कोई लेक्चर या कुछ देखने की मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी, मैंने खुद से ही एन सी आर टी पढ़ी, ठीक है, और अच्छे से क्वेश्चन प्रैक्टिस करे। और क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए मैंने पूरे टेस्ट के सिलेबस के लिए बायो में आई यूज्ड MemoNeet ऐप, क्योंकि ना MemoNeet ऐप में एकदम रेलेवेंट, Neet रेलेवेंट और एकदम N C R T based questions हैं। And before telling you about Memoneet app, let me tell you one thing that ninety six out of hundred questions in NEET 2022 came from Memoneet app. And अगर आपको यकीन नहीं हो तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, वहाँ से देख सकते हो जाके, यू कैन वेरीफाई। मतलब लिटरली इस ऐप में हर एक एक लाइन को एन सी आर टी में उन्होंने कन्वर्ट करा है और इसमें तीस हज़ार से भी ज़्यादा क्वेश्चंस हैं प्रैक्टिस करने के लिए। फार्मूला, ऑर्गेनिक की रिएक्शंस, इनऑर्गेनिक की रिएक्शंस, फिजिकल केमिस्ट्री के फार्मूला, फिजिक्स के फार्मूला, हर चीज़। पता है इसमें इतने अलग अलग तरह तरह के क्वेश्चंस है कि प्रैक्टिस करने में भी इतना मज़ा आता है। फ्लैश कार्ड्स है, मैचिंग वाले क्वेश्चंस है, जम्बल्ड वर्ड्स है, ड्रैग एंड ड्रॉप वाले मेरे फेवरेट है। और इससे मुझे इतना मज़ा आता है, मैं बता भी नहीं सकती, मुझे ऐसा लगता भी नहीं है कि मैं पढ़ाई कर रही हूँ। एंड यू नो व्हाट, इसमें मीम्स और पॉडकास्ट और क्रॉसवर्ड्स टाइप के भी हैं। They are literally like games जो यूँ ही हो जाते हैं और प्रैक्टिस भी हो जाती है तुम लोगों की। And the best part is कि everything is hundred percent N C R T based and you can solve subject wise and topic wise test series also, full length test series. और इसमें ऑर्गेनिक के सारे रिएक्शंस को क्वेश्चंस में कन्वर्ट करा हुआ है। असर्शन और रीजनिंग टाइप के क्वेश्चंस भी हैं जो Neet में बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, और लेक्चर्स और पी वाई क्यूज़ तो है ही।
और जैसे आप कोई क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो और वो गलत हो जाए तो वो क्वेश्चन तब तक रिपीट होता रहता है जब तक आप उसको तीन चार बार सही नहीं कर सकते, तो फिर तो कोई चांस ही नहीं है कि तुम उस क्वेश्चन को भूल जाओगे। और प्लस ऐप की नोटिफिकेशंस आती रहेंगी हर third day, fifth day, eighth day, ताकि आपको याद रहे कि अब आपको ये वाला टॉपिक रिवाइज़ करना है। और मेरी मैंने सारे क्वेश्चंस अपने टेस्ट के लिए MemoNeet ऐप से तैयार करे हैं और भाई मैं बता भी नहीं सकती, मेरी इतनी ज़्यादा अच्छी प्रिपरेशन हो गई है। And if you guys use my coupon code you will also get additional three hundred rupees off. Then question practice करने के बाद मैं फ़िज़िक्स के लेक्चर्स खोल रही थी अपने उसमें Pw की वेबसाइट खोल के, और उसमें ना पता नहीं क्या हो रहा है, क्या मुझे नहीं पता क्या चल रहा है Pw की ऐप में कि लेक्चर्स वेब पे चल नहीं रहे हैं या अलग सर के ख़जाना वाले Yakeen 2021 वाले लेक्चर्स चल ही नहीं रहे हैं, और सेम लेक्चर मैं फ़ोन पे चलाऊँ वो आराम से चल जा रहे हैं। तो फिर मैंने ना फ़ोन पे ही देख लिया था, एक आध चीज़ों के मुझे लेक्चर देखने की ज़रूरत पड़ी थी, एक आध टॉपिक जो मेरे वीक थे, इंस्ट्रूमेंट जैसे इसमें यूनिट एंड डायमेंशन में इंस्ट्रूमेंट वाला पार्ट मेरा थोड़ा वीक था, उसका मेरे को लेक्चर देखना पड़ा था, फिर मेरे को ठीक से हो गया वो, और वो मैंने फ़ोन में देख लिया था, ठीक है। और उसकी मैं क्लिप रिकॉर्ड नहीं कर पाई थी, मेरे पास दूसरा फ़ोन नहीं था, ठीक है। सो यहाँ पे I am revising वो लेक्चर करने के बाद फिर मैं अपने शॉर्ट नोट्स रिवाइज़ करी थी उसके यूनिट्स एंड डायमेंशंस के ही। और ना पता है इस दिन तो जिस दिन मैंने वीडियो वीडियो रिकॉर्ड करी इस दिन मैंने ज़्यादातर बायो ही करी थी, क्योंकि मुझे बायो में सबसे ज़्यादा डर लग रहा था। सबसे ज़्यादा तो नहीं बट हाँ काफ़ी मेरी हालत ख़राब थी बायो में। बट उसके बाद मैंने पूरे पूरे चैप्टर्स याद करे, एन सी आर टी पढ़ी, क्वेश्चन क्वेश्चन प्रैक्टिस करी, तो थोड़ा कॉन्फिडेंस तो आ ही गया है, ठीक है। और यहाँ पे मैं आ, मुझे अपनी मॉड्यूल में से क्वेश्चन प्रैक्टिस करने थे, तो थोड़े बहुत क्वेश्चंस करने थे, तो उससे पहले मैं उसकी थ्योरी पढ़ लेती हूँ। मैंने बताया पहले भी वीडियोज़ में क्वेश्चन थोड़ी बहुत थ्योरी दी रहती है वो मैं पढ़ लेती हूँ। देन वो करने के बाद आ, मेरा ये एनिमल किंगडम का थोड़ा सा पार्ट है जो मैंने अभी तक एक बार भी नहीं करा है, ठीक है। तो ये कर रही थी मैं, मतलब मैंने बताया ना इस वाले दिन मैंने पूरे दिन बायो ही करी ज़्यादातर। और हाँ, अगर मैं लाइक थोड़ा समराइज़ करूँ कि मैंने इस टेस्ट की कैसे प्रिपरेशन करी है, तो मैंने ऐसे करा है कि इलेवेंथ के जो मेरे वीक टॉपिक्स थे मैंने उनके लेक्चर्स देख लिए और वन शॉट की हेल्प से रिवाइज़ कर लिया, अपने शॉर्ट नोट्स रिवाइज़ कर लिए। शॉर्ट नोट्स मैंने अपने Telegram पे भी अपलोड कर दिए, तुम लोगों को देखना है तो देख लेना। और क्वेश्चन प्रैक्टिस करी भर भर के, पी वाई क्यूज़ करे, और बस that is basically it. Her subject में मैंने यही स्ट्रैटेजी फॉलो करी है, एकदम सिंपल। उसके बाद यहाँ पे मैं अपने Chemistry के शॉर्ट नोट्स खोल रही हूँ। मुझे सॉलिड स्टेट का कुछ पार्ट है यार, एक तो मुझे नहीं पता कैसा इन्होंने सिलेबस बनाया है, सारा पूरा सिलेबस यही है याद करने वाला। इसमें ना सॉलिड स्टेट में मुझे एक दो चीज़ें याद नहीं थी, एक दो क्या काफ़ी सारी चीज़ें याद नहीं थी, तो बैठ के मैं वो याद कर रही थी। और हाँ यही करा मैंने। तो this was it for today's video guys. मैंने काफ़ी जल्दी जल्दी में वीडियो बनाई है, मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था। I hope you all liked it. Bye bye, see you in the next video.